हेलो एवरीवन, एक बार फिर से हाजिर है आप सभी का फेवरेट Audio Article प्रोग्राम और मैं हूं आतिफा काजी। तो आज का हमारा मुद्दा है PoSH Act पर Supreme Court की टिप्पणी। ये आर्टिकल द हिंदू में छपे लेख What is the PoSH Act and why has the Supreme Court flagged lapses in its implementation के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल है और साथ ही ये सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के सामाजिक न्याय खंड से जुड़ा हुआ है। तो चलिए आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। बीते दिनों उच्चतम न्यायालय में Aureliano Fernandes बनाम गोवा राज्य मामले में Bombay High Court के फैसले को चुनौती दी गई। इस पर सुनवाई करते हुए उच्चतम न्यायालय ने Posh यानी कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न रोकथाम निषेध और निवारण अधिनियम 2013 में ICC यानी आंतरिक शिकायत समिति के संविधान में कमियों को बताया है। इस दौरान न्यायालय ने एक समाचार पत्र की रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा कि देश के कुल 30 राष्ट्रीय खेल संघों में से 16 में आज तक ICC का गठन नहीं किया गया है। आगे न्यायालय ने कहा कि Posh लागू हुए एक दशक बीत चुका है, लेकिन इसके कार्यान्वयन के संबंध में अभी भी गंभीर खामियां और अनिश्चितता है। इससे कई कामकाजी महिलाएं अपनी नौकरी छोड़ने के लिए मजबूर हैं। इसके बाद Supreme Court ने अपने फैसले में केंद्र, राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को यह सत्यापित करने का निर्देश दिया है कि क्या सभी सरकारी निकायों ने आंतरिक शिकायत समितियों का गठन किया है और साथ ही ये भी सुनिश्चित करने के लिए कहा है कि ऐसे पैनल की संरचना अधिनियम के सख्त पालन के साथ होनी चाहिए। आपको बता दें कि दिल्ली के जंतर मंतर पर यौन उत्पीड़न के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे पहलवान एथलीटों का भी यही आरोप है। वो अपनी शिकायत लेकर पहले रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के पास गए थे, लेकिन फेडरेशन ने ICC का गठन ही नहीं किया था। ऐसे में Supreme Court के हालिया हस्तक्षेप के बाद हमारे लिए जानना जरूरी हो जाता है कि Posh अधिनियम क्या है और इसकी जरूरत क्यों पड़ी। आखिर यौन उत्पीड़न किसे कहते हैं और कार्यस्थल पर यह गंभीर चुनौती कैसे बनती है और इसका वैश्विक परिदृश्य क्या है। तो ऐसे ही दूसरे सवालों के जवाब हम इस आर्टिकल में तलाशने की कोशिश करेंगे। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि आखिर यौन उत्पीड़न क्या है। दरअसल कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न को लेकर बहुत पहले ही सचेतता आती रही है। इसे अगर वैश्विक परिदृश्य में देखें तो समानता को बढ़ावा देने और यौन उत्पीड़न के समाधान के प्रयास होते रहे हैं। इसमें मानवाधिकारों का सार्वभौमिक घोषणा पत्र 1948।
के अनुच्छेद एक, दो और सात इज्जत, अधिकार और स्वतंत्रता में बराबरी के साथ साथ हर तरह के भेदभाव से सुरक्षा की बात करते हैं। इसके अलावा जिनेवा स्थित आईएलओ यानी अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संघ द्वारा Sexual Harassment पर एक दस्तावेज प्रकाशित किया गया था। इसमें यौन उत्पीड़न को स्पष्ट रूप से परिभाषित करने की कोशिश की गई है। इसके मुताबिक यौन उत्पीड़न का संबंध ऐसे अवांछनीय यौन व्यवहार या यौन प्रकृति के मौखिक या शारीरिक आचरण से है, जिसके चलते किसी व्यक्ति के कामकाज में अनुचित हस्तक्षेप हो या फिर कार्यस्थल का वातावरण भयपूर्ण, शत्रुतापूर्ण या अपमानजनक हो जाए। इसमें चिड़चिड़ापन पैदा करने वाले दुर्व्यवहार से लेकर बलात्कार समेत यौन शोषण और हिंसा जैसे सर्वाधिक गंभीर मामले शामिल हैं। आईएलओ भेदभाव, व्यवसाय और रोजगार समझौता उन्नीस सौ अट्ठावन का क्रमांक 111 रोजगार और व्यवसाय में लिंग, नस्ल, रंग, धर्म, राजनीतिक विचार और किसी विशेष देश या समाज में जन्म के आधार पर भेदभाव से सुरक्षा प्रदान करता है। ऐसे ही समझौतों और सुझावों के विनियोग पर आईएलओ की विशेषज्ञ समिति ने 2003 में यौन उत्पीड़न की गंभीरता को मद्देनजर रखते हुए सरकारों से दरख्वास्त की थी कि वे रोजगार में यौन उत्पीड़न रोकने के लिए उचित कदम उठाएं। वहीं आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों पर अंतर्राष्ट्रीय प्रतिज्ञा पत्र 1966 कहता है कि सभी राज्य इसके तहत प्रदत्त अधिकारों को बिना भेदभाव के सुनिश्चित करें। सभी आर्थिक, सामाजिक व सांस्कृतिक अधिकारों के उपभोग के लिए महिलाओं और पुरुषों को समानता देना राज्य का कर्तव्य है। गौरतलब है कि इसके अनुच्छेद सात में काम की न्यायोचित स्थितियों के अधिकार का उल्लेख किया गया है। इस मामले में अगर भारत की बात करें तो यहाँ इस मामले में विशाखा दिशा निर्देश या विशाखा गाइडलाइंस पहला कानूनी कदम है। इसके आधार पर कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न रोकने और इसके समाधान की दिशा में एक विस्तृत ढांचे की रूपरेखा बनाई गई है। इससे इस बात को मान्यता मिली कि कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न उनके लैंगिक समानता के अधिकार और जीवन तथा व्यक्तिगत स्वतंत्रता जैसे मूल अधिकारों के खिलाफ है। साथ ही इससे कोई भी व्यवसाय चुनने के अधिकारों का भी उल्लंघन करता है। चलिए अब इसके बाद नजर डालते हैं विशाखा दिशा निर्देशों या विशाखा गाइडलाइंस के इतिहास पर। असल में साल उन्नीस सौ सत्तानवे में विशाखा और अन्य बनाम राजस्थान सरकार मामले से भारत में कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न के मुद्दे को महत्व मिला था। दरअसल ये मामला सामाजिक कार्यकर्ता भंवरी देवी के सामूहिक बलात्कार से संबंधित था। इसमें महिला संगठन विशाखा और चार अन्य लोगों के एक सामूहिक मंच की ओर से उच्चतम न्यायालय में याचिका दायर की गई थी। इसके बाद इस पर संज्ञान लेते हुए न्यायालय ने कुछ निर्देश जारी किए थे और इन निर्देशों को ही विशाखा गाइडलाइंस या दिशा निर्देश के नाम से जाना जाता है। इसके बाद आगे साल 2013 में यौन उत्पीड़न कानून बनने तक यही निर्देश यौन उत्पीड़न रोकने के लिए दिशा निर्देशक की भूमिका में रहे। दरअसल कोर्ट ने विशाखा के इसमें निर्णय देते हुए कहा था कि यौन उत्पीड़न से लैंगिक समानता और व्यावसायिक स्वतंत्रता के अधिकारों का उल्लंघन होता है। इससे महिलाओं के स्वास्थ्य और सुरक्षा में बाधा पहुंच सकती है। गौरतलब है कि कोर्ट ने इन दिशा निर्देशों में यौन उत्पीड़न रोकने और इस पर काबू करने के तरीकों पर जोर दिया था। साथ ही इसमें यौन उत्पीड़न को परिभाषित किया गया था। चलिए इतना समझने के बाद अब PoSH Act के बारे में जान लेते हैं। दरअसल साल 2012 में यौन उत्पीड़न और महिलाओं पर हिंसा की बढ़ती घटनाओं के चलते भारत में इसके खिलाफ कड़े कदम उठाने की मांग की गई थी। इसी संदर्भ में महिलाओं को कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न से सुरक्षा दिलाने और यौन उत्पीड़न की शिकायतों के निदान की दिशा में साल 2013 में PoSH Act यानी कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न रोकथाम निषेध और निवारण अधिनियम 2013 बनाया गया। इसके मुताबिक यौन उत्पीड़न महिलाओं के समानता के मूल अधिकार का उल्लंघन है, जो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 14, 15 और 21 में दिए गए हैं। ये अनुच्छेद कानून के समक्ष समानता प्रदान करते हैं। साथ ही धर्म, जाति, लिंग, जन्मस्थान आदि के आधार पर भेदभाव का निषेध करते हैं। इसके अलावा ये जीवन और स्वतंत्रता का अधिकार प्रदान करते हैं। इसलिए इस कानून में यौन उत्पीड़न से निपटने के लिए संबंधित पक्षों के उपयोग हेतु परिभाषाएं और साधनों का भी जिक्र है। कानून के 28वें खंड में बताया गया है कि इसके प्रावधान फिलहाल किसी भी अन्य प्रचलित कानून के अतिरिक्त लागू होंगे, न कि उनका उन्मूलन करके। इसलिए इसे मार्गदर्शक पुस्तिका के रूप में विशाखा दिशा निर्देशों और सरकार द्वारा अधिसूचित अन्य नियमों के साथ मिलाकर पढ़ा जाना चाहिए। इसमें कहा गया है कि कोई भी न्यायालय इस कानून या इसके नियमों के तहत दंडनीय अपराध का संज्ञान नहीं लेगा जब तक कि पीड़ित महिला शिकायत दर्ज नहीं कराती है, या फिर आंतरिक शिकायत समिति और स्थानीय शिकायत समिति द्वारा अधिकृत व्यक्ति शिकायत दर्ज नहीं करता है। साथ ही कानून कहता है कि न्यायिक मजिस्ट्रेट या मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट से नीचे का कोई भी अधिकारी इस कानून के तहत दंडनीय अपराध की सुनवाई नहीं करेगा। गौरतलब है कि इस अधिनियम के तहत दर्ज हर अपराध असंज्ञेय माना जाता है। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि संज्ञेय और असंज्ञेय अपराध कौन से होते हैं। तो इन दोनों में मूल अंतर ये है कि संज्ञेय अपराध के तहत कोई भी पुलिस पदाधिकारी आरोपी या अपराधी को बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकता है, जबकि असंज्ञेय अपराध के तहत कोई पुलिस पदाधिकारी मजिस्ट्रेट द्वारा जारी वारंट के बगैर आरोपी को गिरफ्तार नहीं कर सकता है। दरअसल संज्ञेय अपराध आमतौर पर गंभीर अपराध होते हैं। ये पूरे समाज को प्रभावित करते हैं। इनमें हत्या, बलात्कार, चोरी, अपहरण, विवाहित महिला के साथ अत्याचार आदि शामिल हैं। वहीं असंज्ञेय अपराध ऐसे अपराध होते हैं जो किसी व्यक्ति को सामान्य चोट या नुकसान पहुंचाते हैं, जैसे मानहानि, द्विविवाह आदि। अब इस पूरी चर्चा में बार बार आप ICC यानी आंतरिक शिकायत समिति सुन रहे होंगे, तो चलिए समझते हैं कि आखिर ये है क्या। तो मौजूदा कानून के मुताबिक 10 से ज्यादा कर्मचारियों वाले किसी भी नियोक्ता को एक आंतरिक शिकायत समिति गठित करनी होगी। इसमें कोई भी महिला कर्मचारी औपचारिक तौर पर यौन उत्पीड़न की शिकायत दर्ज कराने के लिए संपर्क कर सकती है।
इसकी अध्यक्षता एक महिला द्वारा की जानी चाहिए और इसमें कम से कम दो महिला कर्मचारी तथा एक अन्य कर्मचारी और एक तीसरा पक्ष यानी एनजीओ कार्यकर्ता को शामिल होना चाहिए। इसके अलावा अधिनियम देश के प्रत्येक जिले को 10 से कम कर्मचारियों वाली फर्मों में काम करने वाली महिलाओं और घरेलू कामगारों, स्वैच्छिक सरकारी सामाजिक कार्यकर्ताओं आदि सहित अनौपचारिक क्षेत्र से शिकायतें प्राप्त करने के लिए एक स्थानीय समिति बनाने का आदेश देता है। इसमें यह भी प्रावधान है कि नियोक्ता को साल के आखिर में दर्ज की गई यौन उत्पीड़न की शिकायतों की संख्या और इन पर की गई कार्रवाई के बारे में जिला अधिकारी के पास एक वार्षिक ऑडिट रिपोर्ट दाखिल करनी होगी। चलिए अब इसके बाद हम वापस उच्चतम न्यायालय द्वारा प्रकट की गई चिंताओं और दिशा निर्देशों की ओर लौटते हैं। तो इस संदर्भ में हम समझने की कोशिश करते हैं कि PoSH Act को लागू करने में आखिर क्या चुनौतियां हैं और क्यों पारित होने के 10 सालों बाद भी ये अभी तक ठीक से लागू नहीं हो पाया है। तो जब Posh अधिनियम की बात आती है तो ये केवल कार्यान्वयन चिंता का विषय नहीं है। महत्वपूर्ण चिंताओं में से एक ये है कि अधिनियम उत्तरदायित्व को संतोषजनक रूप से संबोधित नहीं करता है। उच्चतम न्यायालय के हालिया फैसले ने कई ऐसे मामलों को भी चिन्हित किया है जहां ICC की स्थापना की गई थी, लेकिन उनमें कई ढांचागत दोष थे। मसलन इन समितियों के पास या तो सदस्यों की अपर्याप्त संख्या थी या एक अनिवार्य बाहरी सदस्य की कमी थी। हालांकि कानून यह निर्दिष्ट नहीं करता है कि कार्यस्थल अधिनियम का अनुपालन सुनिश्चित करने के प्रभारी कौन हैं और यदि इसके प्रावधानों का पालन नहीं किया जाता है तो इसके लिए किसे जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। ये भी उल्लेखनीय है कि अनौपचारिक क्षेत्र में महिला श्रमिकों के लिए ये कानून काफी हद तक दुर्गम है। इसके अतिरिक्त विशेषज्ञों ने ध्यान दिया है कि कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न के मामले कई कारणों से बेहद कम रिपोर्ट किए जाते हैं। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि संगठनों की शक्ति, गतिशीलता और पेशेवर नतीजों का डर भी शिकायत दर्ज कराने में महिलाओं के रास्ते में खड़ा होता है। कानून के निर्माताओं ने माना था कि शिकायतों को नागरिक संस्थानों यानी कार्यस्थलों के भीतर अधिक प्रभावी ढंग से संबोधित किया जा सकता है ताकि महिलाओं को पहुंच और समयबद्धता से संबंधित आपराधिक न्याय प्रणाली की कठिन प्रक्रियाओं से न गुजरना पड़े। तो अब ऐसे में सवाल है कि इस मामले में आगे की राह क्या हो सकती है। असल में सरकार के ऊपर राष्ट्रीय कानूनों एवं नीतियों के तहत समुचित सुरक्षा सुनिश्चित करने का महत्वपूर्ण उत्तरदायित्व होता है। इसलिए सरकारी विभागों को कार्यस्थल पर होने वाले यौन उत्पीड़न की रोकथाम और समाधान के लिए जरूरी कदम उठाने चाहिए। सरकारी विभागों में कार्यस्थल पर होने वाले यौन उत्पीड़न की रोकथाम एवं समाधान के लिए एक कार्यस्थल नीति बनाने पर विचार करना चाहिए। इसके अलावा केंद्र और राज्य सरकारों को PoSH Act के प्रावधानों के बारे में जनता को जागरूक करने के लिए भी जरूरी कदम उठाने चाहिए। इसमें कार्यक्रम आयोजित करना और महत्वपूर्ण सूचना, शिक्षण संपर्क तथा प्रशिक्षण कार्यक्रम जैसे काम किए जा सकते हैं। जैसे कि आमतौर पर श्रम आयुक्तों को श्रमिकों के कल्याण संबंधी श्रम कानूनों को लागू कराने और इसके साथ साथ औद्योगिक शांति व सामंजस्य के अलावा कार्य के दौरान सौहार्दपूर्ण वातावरण बनाए रखने का दायित्व सौंपा जाता है। इसलिए सुलहकर्ता के रूप में श्रम आयुक्त सुलह अधिकारी की भूमिका भी निभाता है।
चलिए अब वक्त हो चला है आज के सवाल का। नोट कीजिए, कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न रोकथाम निषेध एवं निवारण अधिनियम 2013 के महत्व को समझाइए। साथ ही इसके क्रियान्वयन के संदर्भ में चुनौतियों को उजागर कीजिए। तो आज के एपिसोड में इतना ही। हमारा एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलेंगे अगले कार्यक्रम में किसी और खास विषय के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।